हाय गाइस, तो CS वाला के एक नए एपिसोड में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है उन सभी लोगों के लिए जो अपने Computer, अपने Laptop, अपने Smartphone में internet का इस्तेमाल करते हैं। तो गाइस अगर आप भी internet का इस्तेमाल करते हो अपने Computer, Laptop या Smartphone में, या फिर आप स्टूडेंट हो Computer साइंस के, तो ऐसे में आज का ये वीडियो आपके बहुत काम आने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ internet की दुनिया में यूज होने वाले उन protocols के बारे में, उन नियमों के बारे में जिनका बहुत सख्ती से पालन किया जाता है, ताकि कोई भी internet यूज़र अपनी डिवाइस में internet को एक्सेस कर सके और किसी दूसरे internet यूज़र के साथ कनेक्ट हो सके, आपस में अपने डेटा को शेयर कर सके। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम है सौरभ, आप देख रहे हैं CS वाला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ऐसा कि आपको पता है internet पूरी दुनिया भर में फैला हुआ एक बहुत बड़ा नेटवर्क है, जहां लाखों करोड़ों कंप्यूटर्स आपस में कनेक्ट होते हैं और आपस में कनेक्ट होकर के एक दूसरे का डेटा आपस में शेयर करते हैं। तो गाइस आज की डेट में आप internet का इस्तेमाल करके अपने Computer में, अपने Smartphone में काफ़ी सारे मूवीज़ डाउनलोड करते हो, गाने डाउनलोड करते हो, वीडियो फोटो डाउनलोड करते हो। तो ऐसे में जो फोटोज़, जो वीडियोज़ या फिर internet की दुनिया में आप जो कुछ भी डाउनलोड करते हो वो किस तरीके से डाउनलोड होना है आपके डिवाइस के अंदर, या आप कुछ भी डेटा internet पर अपलोड करते हो तो ऐसे में वो डेटा किस तरह से अपलोड होगा। तो आपके डेटा को internet के सर्वर्स पर स्टोर करने के लिए, उसको सिक्योर करने के लिए, उसको मैनेज करने के लिए बहुत सारे नियमों का पालन करना पड़ता है, जिनको internet की दुनिया में protocols के नाम से जानते हैं। तो अब आगे से अगर आपसे कोई पूछे कि internet की दुनिया में protocol क्या होता है, तो रूल्स का जो सेट होता है उसे हम internet की दुनिया में protocols कहते हैं। अब internet की दुनिया में protocols दो तरीके के होते हैं, एक होता है HTTP, दूसरा होता है HTTPS। वेल, ये HTTP और HTTPS क्या है ये जानने के लिए आपको वीडियो को आखिरी तक देखना होगा। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं HTTP क्या होता है और फिर बात करते हैं HTTPS क्या होता है। तो गाइस सबसे पहले अगर हम बात करें HTTP की, तो गाइस HTTP का पूरा नाम होता है hyper text transfer protocol. Protocol क्या होता है आपको क्लियर कर दिया है, protocol सेट ऑफ रूल्स होता है। तो गाइस HTTP में क्या होता है, जो डेटा होता है उसको हाइपर टेक्स्ट मेथड के थ्रू internet के सर्वर्स पर स्टोर किया जाता है या उसको मैनेज किया जाता है। तो गाइस यहाँ पर ये हाइपर टेक्स्ट क्या होता है, गाइस मैं आपको बताना चाहूँगा, आप internet पर जब विजिट करते हो, कोई भी Website को ओपन करते हो, तो कोई भी Website जब आप देखते होगे तो वहाँ पर आपको बहुत सारा टेक्स्ट लिखा दिखाई देता है, एनिमेशंस होते हैं, फोटोज़ होते हैं, वीडियोज़ होते हैं। तो इस चीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए जिस मेथड का यूज़ किया जाता है उसको हम हाइपर टेक्स्ट बोलते हैं। ये एक मेथड होता है जहाँ पर डेटा को किस तरीके से रिप्रेजेंट करना है internet के सर्वर्स पर, तो उसी को बताता है, उसी को रिप्रेजेंट करता है। तो गाइस यहाँ पर हाइपर टेक्स्ट मेथड की सहायता से जो डेटा internet के सर्वर्स पर अपलोड किया जाता है और वो डेटा जिन रूल्स को फॉलो करता है, जिन protocols को फॉलो करता है, उसे हम HTTP के नाम से जानते हैं। और गाइस अगर हम बात करें HTTPS के बारे में, तो गाइस HTTPS का पूरा नाम होता है hyper text transfer protocol secured. अब ये जो protocol होता है ये सिक्योर्ड होता है, सुरक्षित होता है, या कहें तो इसको कोई हैकर आसानी से हैक नहीं कर सकता, इसको कोई आसानी से क्रैक नहीं कर सकता। तो गाइस एग्जांपल के लिए आपके पास एक Website है, यहाँ पर आप फोटो में देख पाएँ तो ऐसे में जो आपकी Website का URL है, तो URL के ऊपर आपको दिखाई देता है कि आपकी Website जो है वो कैसे कैसे protocols को फॉलो कर रही है।
तो अगर आपकी Website HTTP protocol को फॉलो करती है तो ऐसे में आपको URL के ऊपर को HTTP लिखा हुआ दिखाई देगा। लेकिन अगर आपकी Website जो है वो सिक्योर्ड protocol को फॉलो करते हैं तो ऐसे में आपकी Website का जो URL होगा वहाँ पर आपको HTTPS लिखा हुआ दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको हमेशा ध्यान रखना है, जो HTTP वाली वेबसाइट्स होती हैं उनको हैकर्स आसानी से हैक कर सकते हैं, उनको आसानी से क्रैक कर सकते हैं। लेकिन जो आपका HTTPS protocol वाली वेबसाइट्स होते हैं, जो भी डेटा होता है, तो ऐसे में वो आपका protocol जो होता है वो सिक्योर होता है, उसको कोई भी हैकर आसानी से हैक नहीं कर सकता। वेल, हैकिंग की दुनिया में हैक करने को कुछ भी हैक हो सकता है, लेकिन as compare to H T T P, H T T P S protocol काफ़ी सिक्योर होता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि HTTP और HTTPS क्या होता है। वेल दोस्तों, आज की इस वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। मन में कोई सवाल हो तो कमेंट करना और ऐसे और ज़्यादा वीडियो देखने के लिए द CS वाला चैनल पर जरूर से विजिट करना। तो चलिए दोस्तों, जल्दी मिलते हैं आपसे एक और नए वीडियो के साथ। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।